हाई दोस्तों फाइनली रॉयल इंफिंट ने अपने ओफिसल वेबसाइट में जो है इंटरसेप्टर और कॉंटेंट जीडी की इमेज़ जो है दालती है जो कि अलोईविल आपको देख रहे होंगे साथ में दोस्तों इस पर डिटल बात करने वाले हैं बिकॉस बहुत लोग है यह जो फिक्स मॉडल आ रहा है तो क्या करेंट मॉडल में भी अलोईविल आप्शन दिया जाएगा नहीं जाएगा अलग से हम बाइ कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं वो सारी डिटलिंग बात करेंगे अब दोस्तों इंटरसेप्टर में दो कलर ऑप्शन जो है दिये गए है और जीटी में भी दो कलर ऑप्शन दिये हैं तो पहले इंटरसेप्टर कर देख लेते हैं दोस्तों यह आप मॉडल देख रहे होंगे तो यहां पर थोड़ा नीचे की तरफ आते हैं अब ब्लाक इंजन जो आई रहा है अब इसमें हाईलेटिंग पॉइंट क्या क्या है त वैसी आपको देखने में मिल रही है ब्लाक कलर में और साथी साथ जो है ट्राय टेस्टेट सस्पेंशन जो है अब यह सस्पेंशन जो है आपको नाइटरिक वाला जो है आपको सूपर मीटियों में नहीं मिल रहा है बट इसमें जो है देखने मिलता है सस्पेंशन बहुत को मिलने वाले हैं इसके बाद अलाविल की साइज क्या है और क्या आपको एंट्रसप्टर और कॉंटिनेटी जो करेंट मॉडल है जो अभी सेल हो चुकी है उन में अलाविल आएगा नहीं आए उसमें बात करेंगे तो सेम वही चीज है जो आप मैंना पर प्रेमियम आएं टेस्टर सस्पेंशन यह सब यह जो है यही हाइलाइडिंग पॉइंट्स और ग्रे एंड ब्लू का जो है दो कलर ऑप्शन मिलने वाला है तो यह ही है एंड स्पेसिफिकेशन बेगर जाया है तो दोस्तों आपको नीचे क्लेल आपको दिखाए देगा कि यहां पर ए 24 के असपास कुछ मेट था अभी 27 kg की जो बाइक है वह हैवी हो चुकी है तो यह चैज़ेस भी आपको देखने को बिल रहे है तो दोस्तों आप कोश्यन ही आता है कि क्या आप इसको भाइक में लगाना चाहिए हैदलेट अगर अपनी बाइक में लगाना चाहिए हैं तो य जो बोनुना तो नहीं आप इसको एकदम से नहीं ले सेते पेले जो है त्रोले फ्लीक मॉल्डल के थ्रू जो नए बाएर से उनको सेल करेगी उसके बाद मिज़ा को बाद बाध जो है आपको अब कुछ ताइम का डेफिनेशन क्या है वो मैं बाद माद बाता उब कुछ जो है OPD में करने थे तो यह मॉडल जो है चेंजिस के साथ में आपको मिल जाएगा तो यह चीज अच्छी है अब ऐसा है कि पहले जो है सेलिक साइड में जाएगा उसके कुछ टाइम बात जब उसका रिजल्ट बोलते ना कि जो यूजर से जो है उनका कम्प्लें कैसे आ रही उनको जो है एक नया ओप्शन जो है रहा दिया है अब दोस्तों जैसे ने बताया थे कि पहले जो है 18,000 के असपर जो है प्राइस का डिफरेंस निया मॉडल जो है जिसमें की कम्प्लीट ब्लैक तश दे रहा है न बहुत सारे चेंजिस किये हुए है तो दोस्तों अगर इस आपको थोड़ा कॉसली जो है यह बाइक पढ़ने वाली है और डेफिनेटली नहीं कलर स्कीम भी है तो कम से कम 25-30,000 जो है आपको जाद पे करने पड़ेंगे इस मॉडल के लिए तो आए होप दोस्तों आपको कम्रीट वीडियो डेटिल मिल चुके होगे और यहां वीडि क्लेर करनों कि यह सिर्फ यूके के लिए है अभी यह इंडिया में नहीं आया हुआ इंडिया में जो है आपको मार्च मेडिया मार्च एंडिंग के असपास में जो इसका लॉंच टिल देहनों मिलेगा बाई झाल